नमस्कार, आप देख रहे हैं govnews। तो दोस्तों, वक्त हो गया दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। उससे पहले अगर आपने अभी तक govnews को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर govnews को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिए। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं आज दिन भर की बड़ी खबरें। देश की जनता को फिट रखने का बीड़ा अब सरकार ने उठाया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज गुरुवार को fit India movement की शुरुआत की। इसके तहत स्कूल, कॉलेज, जिला, ब्लॉक हर स्तर पर इस मूवमेंट को मिशन की तरह चलाया जाएगा। नई दिल्ली में इसकी शुरुआत करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने कई मंत्र भी दिए, जैसे लिफ्ट की बजाय सीढ़ियों का इस्तेमाल या बॉडी फिट तो माइंड हिट। INX media मामले में कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और पूर्व वित्त मंत्री पी चिदम्बरम इन दिनों सीबीआई की हिरासत में हैं। आपको बता दें कि चिदम्बरम की गिरफ्तारी को लेकर INX media की पूर्व मालकिन और अब सरकारी गवाह बन चुकी इंद्राणी बनर्जी का कहना है कि चिदम्बरम की गिरफ्तारी एक अच्छी खबर है। इंद्राणी बनर्जी से जब पी चिदम्बरम की गिरफ्तारी पर सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि यह अच्छी खबर है। चिदम्बरम की गिरफ्तारी के पीछे इंद्राणी मुखर्जी और पीटर मुखर्जी के बयान की अहम भूमिका मानी गई है। विराट कोहली टेस्ट क्रिकेट में सबसे सफल भारतीय कप्तान बनने से अब बस एक ही जीत दूर हैं। कोहली अगर शुक्रवार को वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ शुरू होने जा रहे दूसरे और अंतिम टेस्ट मैच जीत दर्ज करने में सफल होते हैं तो वह पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी, जिन्होंने 27 टेस्ट मैच खेला था, उनके रिकॉर्ड को वे तोड़ देंगे और सबसे ज़्यादा टेस्ट मैच जीतने वाले भारतीय कप्तान बन जाएंगे। आपको बता दें कि विराट कोहली ने वेस्ट इंडीज़ दौरे का पहला टेस्ट मैच 318 रनों से जीतने के बाद बतौर भारतीय कप्तान सबसे ज़्यादा टेस्ट मैच जीतने के धोनी के रिकॉर्ड की बराबरी कर ली थी और अब धोनी और कोहली बतौर भारतीय कप्तान अब तक 27-27 टेस्ट मैच जीत चुके। शाहरुख खान की बेटी सुहाना को मिला न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी में दाखिला। किसी भी माता पिता के लिए उसके बच्चे का बड़े होकर अपने सपने को पूरा करना बहुत बड़ी बात होती है। शाहरुख खान और उनकी पत्नी गौरी खान के लिए भी वो पल आ गया जब शाहरुख खान की बेटी सुहाना का दाखिला दुनिया के सबसे बड़ी यूनिवर्सिटीज़ में से एक न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी में हो गया। पाकिस्तान भारत के खिलाफ एक्शन लेने की धमकियां तो लगातार देता आ रहा है, लेकिन जब वह खुद अपनी बात पर विचार करता है तो उसे सच्चाई का पता चल रहा है। हाल ही में पाकिस्तान की सरकार में मंत्री फवाद चौधरी ने कहा कि इमरान खान भारत के लिए एयर स्पेस बंद करने पर विचार कर रहे हैं, लेकिन अब पाकिस्तानी विदेश मंत्री ने इससे उलट बयान दिया है। शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि अभी ऐसा फैसला नहीं लिया गया है और इससे जुड़ी अभी तक सभी खबरों को काल्पनिक बताया है। गुरुवार को पाकिस्तान के विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी ने स्पष्ट किया कि अभी तक देश के हवाई क्षेत्र को भारत के लिए बंद करने का पर कोई निर्णय नहीं लिया गया है। पाकिस्तान के डॉन samachar के मुताबिक आपको बता दें कि national database and registration authority के दौरे पर शाह महमूद कुरैशी ने पत्रकारों से बात करते हुए इस मुद्दे के सभी रिपोर्टों को काल्पनिक बताकर खारिज कर दिया।
हालात विपरीत दिख रहे हैं, न तो सरकारी निवेश बढ़ रहा है और न ही निजी क्षेत्र का। दोनों में से इसे लेकर कोई उत्सुकता नहीं दिख रही है, जिससे अर्थव्यवस्था की सुस्ती और बढ़ जाए। आपको बता दें कि इकोनॉमिक सर्वे 2018-19 में निवेश को देश की तरक्की का मुख्य वाहक बताया गया था और शायद ही कोई इससे इत्तेफाक न रखता हो। इससे उत्पादन क्षमता बढ़ती है, कामगारों की उत्पादकता बढ़ती है, नई टेक्नोलॉजी आती है और नौकरियों का सृजन होता है। लेकिन हालात तो इसके बिल्कुल विपरीत दिख रहे हैं, न तो सरकारी निवेश बढ़ रहा है और न ही निजी क्षेत्र का। दोनों में से इसे लेकर कोई उत्साह नहीं है, जिससे अर्थव्यवस्था की सुस्त। बैंक में खाता खोलना हो गया अब और आसान, डिजिटल KYC के जरिए होगा वेरिफिकेशन। अब बैंक में खाता खोलना पहले के मुकाबले आसान हो गया है। दरअसल UIDAI ने वेरिफिकेशन के लिए डिजिटल KYC की व्यवस्था पर जोर दिया है। बैंक खाता खोलने के लिए वेरिफिकेशन की प्रक्रिया डिजिटल KYC के जरिए होगी। यह प्रक्रिया ग्राहकों के लिए सरल और सुरक्षित होगी। इस संबंध में भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के CEO Ajay Bhushan Pandey ने जानकारी दी है। उन्होंने कहा कि मोबाइल कनेक्शन देने के लिए डिजिटल KYC telecom centre में सफल है। बैंक खातों में भी अगर किसी के पास आधार, मतदान पहचान पत्र या ड्राइविंग लाइसेंस है, वह टेलीकॉम सेक्टर की तरह डिजिटल KYC का विकल्प अपना सकता है। उन्होंने आगे कहा कि डिजिटल KYC के लिए जो प्रक्रिया अपनाई गई वह इसे सुगम, सुरक्षित और धोखाधड़ी मुक्त बनाता है। अजय भूषण पांडे ने आगे ये भी कहा कि डिजिटल KYC से उन लोगों के लिए प्रक्रिया सरल होगी जो बैंक खाता खोलने के लिए अपनी आधार संख्या साझा नहीं करना चाहते। केंद्र सरकार का पर्यावरण पर जोर, ग्रीनरी बढ़ाने के लिए 27 राज्यों को दिए 47,000 करोड़ रुपए। आपको बता दें कि केंद्र सरकार ने 27 राज्यों को ग्रीनरी बढ़ाने के लिए 47,346 करोड़ रुपए जारी किए। इन हरित गतिविधियों में जंगल की आग की रोकथाम, जैव विविधता प्रबंधन और मिट्टी संरक्षण शामिल है। सीएम।